Hello everyone, my name is Riddhi. इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे J S Mill theory of state. तो P S I R optional course चल रहा है और ये हमारी सेकेंड यूनिट है जिसमें हम theory of state discuss कर रहे हैं। J S Mill theory of state पर भी काफ़ी क्वेश्चंस काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं, तो एक बार देख लेते हैं कौन से क्वेश्चंस हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, comment the worth of state is the worth of individuals composing it. Simple सा क्वेश्चन है, जे एस मिल के द्वारा ये कोट किया गया है। सिंपल, बहुत सिंपल क्वेश्चन है और नाइनटीन नाइंटी फाइव में भी पूछा है, नाइनटीन नाइंटी सिक्स में भी, दो हज़ार ग्यारह में भी, सेम वर्ड टू वर्ड यही क्वेश्चन रिपीट हुआ है। तो सेम ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो एटलीस्ट आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वही आपको पढ़ के जाने हैं, वही उन्हीं में से क्वेश्चन जो है वो पूछ लेगा। ठीक है, तो इतना बस एक्सपेक्टेशन होती है। वही सेम नोट्स जो हैं उसी आंसर के दिए हुए हैं, इसको पढ़ के चले जाओ और इन दी एंड जो क्वेश्चन आएगा उसी का आंसर लिख करके आना है, बस उसको लिखाओ और कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं P S I R optional में। तो जे एस मिल बेसिकली एक बहुत इन्फ्लुएंशियल थिंकर थे क्लासिकल लिबरलिज्म के, और जे एस मिल का कंट्रीब्यूशन जो है अगर आप एथिकल थिंकिंग की बात करते हो तो काफ़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। मिल की जितनी भी राइटिंग्स हैं, जैसे ऑन लिबर्टी, उन्होंने जो आ, उनका एसे है इसमें ऑन लिबर्टी पर, तो उसमें उन्होंने अपनी थिंकिंग जो है वो एक्सप्रेस की है और उनका ये वर्क है ऑन लिबर्टी, बहुत फेमस है ये। और उन्होंने इस अपने एसे में बताया है इंडिविजुअल और स्टेट के बीच का जो रिलेशनशिप है वो डिस्क्राइब किया है उन्होंने। तो है क्या बेसिकली कि मिल की थिंकिंग जो है वो इंडिविजुअल की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड, आप देखोगे कि इंडिविजुअल की तरफ ज़्यादा इंक्लिनेशन उनका है। तो उन्होंने ये कहा है कि इंडिविजुअल थिंकर जो होता है और इंडिविजुअलिटी जो होती है किसी भी इंसान की, वो सोसाइटी के लिए एक बहुत बड़ा असेट होती है, क्योंकि इंडिविजुअल्स ही एक सोसाइटी को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं कि एक इंडिविजुअल है वो ही तो सोसाइटी बनाता है, इंडिविजुअल्स ही तो सोसाइटी बनाते हैं। अलग अलग इंडिविजुअल्स हो गए आपके, एक ही जगह पर रहने लगेंगे, यही बन गई आपकी पूरी सोसाइटी। ठीक है, तो इंडिविजुअल्स मिल करके सोसाइटी बनाते हैं, कॉन्स्टिट्यूट करते हैं सोसाइटी को। इसी वजह से सोसाइटी फर्दर जो है वो स्टेट का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाती है। तो इन अगर आप सिंपल सी लैंग्वेज में अगर आप समझोगे कि स्टेट वही है जो उसके ये सिटीजन्स हैं, स्टेट वही होगी जो उसके सिटीजन्स होंगे। ठीक है, कि इंडिविजुअल्स बहुत सारे बनेंगे इक्वल टू सोसाइटी बन जाएगी ये, और सोसाइटी बहुत सारी मिला करके ये क्या बन जाएगी, स्टेट बन जाएगी। तो therefore individuals equal to state, है ना, सिंपल चीज़। तो इसीलिए जो स्टेट की और इंडिविजुअल की जो आइडेंटिटीज़ हैं वो सारी ओवरलैप करती हैं। मतलब कि जब इंडिविजुअल्स प्रोग्रेस करेंगे तो ही स्टेट का डेवलपमेंट होगा, जब इंडिविजुअल्स का डेवलपमेंट होगा तभी स्टेट बढ़ेगी आगे। वर्च्यूज़ जो होते हैं इंडिविजुअल्स के के राइट और रॉन्ग में डिफरेंस करने का जो एक आपका सेंस होता है, तो ये क्या है, प्रोग्रेस है। ठीक है, ये डेवलपमेंट है किसकी, एक वर्चुअस स्टेट की। जितना ज़्यादा वर्चुअस एक इंडिविजुअल होगा उतनी ज़्यादा उसकी वर्चुअस स्टेट होगी।
अब जो उनका एसे है ऑन लिबर्टी में, उसमें जे एस मिल ये कहते हैं कि the worth of a state in the long run is the worth of individuals composing it. यही आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है तीन साल में, तीन साल यही सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है, वर्ड टू वर्ड ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है और इसका यही आंसर है, यही आपको लिख करके आना है। कोई और बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये नोट्स कर जाना काफ़ी है। तो ऑन लिबर्टी में ये कहा है उन्होंने कि स्टेट की जो वर्थ है वही वो वही चीज़ है जो कि आपके इंडिविजुअल्स की वर्थ है, क्योंकि इंडिविजुअल्स ही एक स्टेट को बनाते हैं। मिल के हिसाब से एक स्टेट जो है वो अपने जो जितने भी उनके मेन होते हैं, जो अगर एक स्टेट जो है अपने मेन को ड्वार्फ करती है तो ये क्या है कि उनको एक बेनिफिशियल पर्पस के लिए ये किया जाता है। जैसे आपको एक सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं ये समझाऊँ, जे एस मिल बेसिकली क्या कहते हैं कि आपको परफेक्शन अगर आपको लाना है किसी भी चीज़ में तो आपको अपने जितने भी इंडिविजुअल्स हैं उनको आपको इंक्लूड करके चलना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि जो लिबर्टी है उस पर जे एस मिल ने कुछ ज़्यादा ही स्ट्रेस किया है, इन अ सेंस कि मतलब जितने भी आपके इंडिविजुअल्स होंगे सबके लिए लिबर्टी इंपॉर्टेंट है। स्टेट में उन्होंने ये कहा है कि स्टेट को ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। मतलब आपको अगर मैं शॉर्ट में ही बताऊँ, जे एस मिल कहते हैं कि स्टेट को ज़्यादा इंटरफेरेंस नहीं दिखानी चाहिए और लोग जो हैं उनके एक्शंस पर उनको कोई भी रोक टोक भी नहीं लगानी चाहिए कि अगर इंडिविजुअल जो है वो कुछ भी कर रहा है, अगर उसको एक्सपेरिमेंट करने देना चाहिए, उस एक्सपेरिमेंट से ही चीज़ें जो है वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आती हैं, ठीक है। और अगर आप ज़्यादा रोक टोक लगाओगे, ज़्यादा लोगों पर कंडीशंस लगाओगे, रिस्ट्रिक्शंस लगाओगे, ये नहीं करना ये करना है, तो उससे क्या होगा, आप कुछ भी अच्छी चीज़ नहीं कर पाओगे। उससे क्या होगा कि स्टेट जो है वो डेवलप नहीं हो पाएगी। तो ये चीज़ का है। तो इसलिए जे एस मिल ने अपना ये लिबर्टी का प्रिंसिपल जो है वो एक्शन में भी अप्लाई किया और स्पीच में भी अप्लाई किया। उन्होंने कहा था कि जब भी आप जीने के तरीके में जब भी आप एक्सपेरिमेंट्स करोगे, एक्सपेरिमेंट्स ऑफ लिविंग जितने ज़्यादा होंगे उतनी ही ज़्यादा ह्यूमन एक्टिविटी में डेवलपमेंट होगी। अगर आप रोक टोक लगाओगे, रिस्ट्रेन करोगे एक्शन पे कि ये नहीं होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, तो वो चीज़ तो नहीं चलेगी। तो ऐसी रिस्ट्रेन लगाने एक्शन पर, इसको डिस्करेज किया है उन्होंने। फिर चाहे एक्शंस जो हैं वो किसी इंडिविजुअल को हार्म ही क्यों ना कर रहे हों, ठीक है। तो ये कहा है कि चाहे एक इंडिविजुअल जो है अपना खुद के पैरों पे कुल्हाड़ी मार ले, पर उसको मारने देना चाहिए वो, क्योंकि उसी से ही ह्यूमन एक्टिविटी की डेवलपमेंट होती है, उसी से ही चीज़ें इंसान सीखता है, वो समझ में आती हैं। तो जे एस मिल ने जो है पर्सनल डेवलपमेंट पे ज़्यादा फोकस किया है, इंपॉर्टेंस क्या है पर्सनल डेवलपमेंट की उसको उस पर ज़्यादा उन्होंने फोकस किया है। और साथ में ये कंडीशंस लगाने, कन्फर्मिटी का नेगेटिव इम्पैक्ट पर भी फोकस किया है कि अगर आप ज़्यादा कंडीशनिंग लगाते हो ना, रिस्ट्रेन कर देते हो किसी की एक्शन को, तो इंडिविजुअल की डेवलपमेंट में वो हार्मफुल होता है, वो चीज़ जो है वो बीच में गैप ले आती है, इंडिविजुअल की डेवलपमेंट अच्छे से नहीं हो पाती। तो the liberty जो है, जो जिसकी बात जे एस मिल ने की है, वो ये है जहाँ पर इंडिविजुअल्स जो हैं वो हर एक इंडिविजुअल इक्वली फ्री हो कि अपनी जो अंदर के जो टेंडेंसीज़ हैं, अपनी जो टैलेंट्स हैं, कैपेबिलिटीज़ हैं, उनको डेवलप कर सके। तो उन्होंने ये अज्यूम किया कि इंडिविजुअल जो है वो नेचुरली जो भी उनको अच्छा लगता है, जो भी वो करने में अच्छे हैं, उसके तरफ वो नेचुरली ड्रॉ हो जाएंगे। कि हर एक इंडिविजुअल के अपने अपने इंटरेस्ट होते हैं, तो वो एक नेचुरली अपने इंटरेस्ट की तरफ खींचे चले जाते हैं। तो इंडिविजुअल नेचुरली उस चीज़ की तरफ जाएंगे और वो इंडिविजुअल अपनी जो नेचुरल एबिलिटी है, अगर आप उसको फ्री छोड़ दोगे तो वो ऐसी ऐसी चीज़ें डेवलप कर पाएगा, अपने अंदर के जो उनके जितने भी टैलेंट्स हैं उनको इतने अच्छे से डेवलप कर पाएगा कि वो उस इंडिविजुअल के लिए भी बहुत अच्छे से कंट्रीब्यूट करेगी और स्टेट के लिए भी इक्वली बहुत अच्छे से कंट्रीब्यूट कर पाएगी। तो मिल जो है वो ये फर्मली बिलीव करते हैं कि एक स्टेट जो है वो इंटरेस्ट, एनर्जी और एक इंडिविजुअल की एक्टिविटीज़ को ड्वार्फ करती है जनरली, क्योंकि उनका जो एडमिनिस्ट्रेशन का प्रोसेस होता है उसमें क्या है कि इंडिविजुअल्स का कभी कभी चीज़ें जो है वो हैम्पर हो जाती हैं, उनके डेवलपमेंट में हैम्पर हो जाता है, लिबर्टी में हैम्पर करता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि इंसान जो है वो थोड़ा सा डिसइंटरेस्टेड हो जाता है अपने खुद के मेंटल और इंटेलेक्चुअल प्रोग्रेस की तरफ, और फिर स्टेट की भी प्रोग्रेस उससे हैम्पर होती है। और इसी वजह से ये जो वर्थ ऑफ इंडिविजुअल है in terms of his ability, के इंडिविजुअल की जो वर्थ होती है, क्या क्या कर सकता है वो, उसको भी ये हैम्पर करती है, जिसकी वजह से ये फिर अगेन जो आपकी स्टेट की वर्थ है उसको भी हैम्पर करती है। तो मतलब कि वही चीज़ होगी कि इंडिविजुअल्स का जितना अच्छा डेवलपमेंट होगा, स्टेट भी उसी हिसाब से प्रोग्रेस करेगी। इंडिविजुअल्स डेवलप नहीं करेंगी, स्टेट डेवलप नहीं करेगी, इंडिविजुअल्स डेवलप करेंगे, स्टेट डेवलप करेगी। तो ये सारी चीज़ें साथ में चलती है, पैरेलल चलेगी। तो अगर हम कंक्लूजन देखें तो ये कहा जा सकता है कि कोई भी स्टेट जो है अपने इंडिविजुअल से बड़ी नहीं है, that no state is greater than the individuals composing it. इस लाइन को याद कर लो, अगर ये क्वेश्चन आए इस लाइन को ज़रूर लिख देना। तो आपको एक कोई भी एक्सेप्शनल स्टेट आप कभी बना ही नहीं सकते अगर उसकी पॉपुलेशन जो है वो बहुत ही मीडियोकर सी है, और अगर स्टेट जो है वो बहुत एक्सेप्शनल है तो वो इसीलिए ही होगी क्योंकि उसके जो लोग हैं, जो इंडिविजुअल्स उस स्टेट को बना रहे हैं, ठीक है, वो ही बहुत एक्सीलेंट हैं, एक्सेप्शनल होंगे वो इंडिविजुअल्स, इसी वजह से स्टेट भी एक्सेप्शनल है। इंडिविजुअल्स जो कि एक स्टेट को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं वो एक मेजर कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर बनते हैं एक स्टेट के लिए हर एक डायमेंशन में। तो इंडिविजुअल्स जो है उनको असेट भी कहा जा सकता है, इंडिविजुअल्स इक्वल टू असेट्स, ठीक है। तो अगर आपको उन असेट्स की वर्थ समझनी है तो आपको स्टेट की वर्थ जो है उसको समझनी ज़रूरी है। तो सेम ही चीज़ है, इक्वल वे में चलती हैं ये दोनों चीज़ें। इसीलिए जो ये मल्टी डायमेंशनल डेवलपमेंट है इंडिविजुअल्स की फुलेस्ट एक्सटेंट पर तभी पॉसिबल है जहाँ पर बहुत ही कम स्टेट इंटरवेंशन होगा। जितना ज़्यादा कम स्टेट इंटरवीन करेगी लोगों के मैटर्स में, स्टेट इंडिविजुअल्स के मैटर में जितना ज़्यादा स्टेट कम इंटरवीन करेगी उतना ज़्यादा उन असेट्स को आप और ज़्यादा वर्थवाइल बना सकते हो और ज़्यादा डेवलप कर सकते हो, उनकी अपनी अपनी अलग अलग कैपेबिलिटीज़ को डेवलप होने दे सकते हो, वर्चूज़ को डेवलप होने दे सकते हो, क्वालिटीज़ को डेवलप होने दे सकते हो, जिसकी वजह से एक वर्दी और प्रॉस्परस स्टेट बनेगी। ठीक है, तो ये था हमारा J S Mill's theory of state. Same question पूछा गया है, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, कुछ भी घुमा फिरा के भी नहीं पूछा है यूपीएससी ने। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आप लिख करके आ जाओगे, आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। बस यही चीज़ है जो पढ़ने वाली है। अभी आज के लिए इतना ही करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग टी एच ग्रीन की theory of state पढ़ेंगे, इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है।